हलो एब्रिबन मैं मनीशा भार अद्वाज मैं अपने यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूं और आज में सेयर करने वाली हूं सोयावीन के कोपते तो चलिए वीडियो को कंटीनू करते हैं और बिना इसकित के वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखें आज में ने के सेयर करने वाली हूं सोयावीन के कोपते जो कि बहुत ही टेस्टी, यमी और स्पंजी बनता है तो आप रेसीपी को एक बड़ ज़रूर ट्राइब करें और ट्राइब करने के बाद कॉमेंट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने जो सोयावीन का कोपता बनाया है वो कैसा बना है तो चलिए अब बनानाय स्टार्ट करते हैं तो यह दो बनाना के लिए हम ने शुयाविन को लिया है टमाटर प्याज तेश पता लाल मिर्ची लहसन नमा धन्या पाउडर गरम मशाला लाल मिर्ची पाउडर हल्दी पाउडर पाच फोरन बेकिंग करते हैं तो सबसे पहले मैंने एक बरतन को लिया है और इसमें पानी को डालेंगे पानी को डालेंगे अब इसमें स्वयाविन को डाल देते हैं अब हम इसे उबाल लेंगे और जब तक हम शाला कर लेते हैं तो मैंने एक जार को ले लिया है और अब हम इसमें टमाटर को डा स्वयाबेन के सारहा हो स्वयाबेन के लीडeur & तो देख से तरीके से शाब पानी आलग करने कामी निकाल माणी आप भडा भालोया不 देख रध वते पुछ है तो देखें मैंने स्वयाबिन को दरदरा पीस के त्यार कर लिया है तो अब हम एक बॉल को लिया है और बॉल में सबसे पहले हम स्वयाबिन को निकालेंगे इसे हमने पीस के त्यार किया है तो स्वयाबिन को हमने निकाल लिया है और अब हम इसमें धनिया पाउडर, हल्दी प तो देखिए इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं तो देखिए इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं तो देखिए इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे तो यह सारा कुछ हमारा मिक्स हो चुका है तो अब हम इसमें टेल को डालेंगे और इसे भी हम छोटे छोटे लोईद की तरह इसे हम निकाल लेंगे और हाथ से हम इसे गोल गोल बनाएंगे आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा बना सकते हैं तो देखिए इसी तरीके से सारे बॉल्स को हम बना के त्यार कर लेते हैं सूरी बहुत ही प कोवता है चल्द बन द्राइ देक्री करेडल समय करें तो देक्वर लिज गरम हो चुका है तो इसमें बल्स हमाँ उड़ा दियेacak कर लेते हैं तो पड़ाया जन्य पोट है कि अमरी हम ढल हैं अम दूसलें आ पूर्पा तो गणा यंny पर लब करण है और इसे अच्छी तरीके से फ्राइब कर लेंगे। देखिए इसे हम अलट पिलट करते हुए इसे प्राइब कर लिया है। अब इसे निकाल लेते हैं। तो बागी के बचे हुए बॉल्स को भी हम डाल देते हैं और सेम प्रोसेस से हम इसे भी फ्राई करके और निकाल लेंगे तो साड़े बॉल्स हमारे हो चुके हैं और अब हम इसे भी निकाल लिए हैं वापस से हम गैस पे एक कराही को चरहा दिये हैं और अब हम इसमें तेल को अब हम इसमें 5 फोरन को डाल देते हैं, तेज पत्त, सुखी लाल मिर्ची और इन सभी को हम पहले भून लेंगे, तो देखिले ये सारा अमारा भून चुका है हम इसमें प्याज को डाल देते हैं, और इसे भी हम भून लेंगे प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हमें भूनना है तो देखें प्याज में हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो हमने जो पेश्ट तियार किया था उसे डाल देते हैं और भून लेते हैं मशाला को हम बहुत अच्छी तरीके से भूनेंगे तो देखें यह म मशला, लोट वखिताड़, भर लोट्राइब करें, एनष मंची तरीकसे भूहना भूहना है मशला बूहन को कि पानी हमारा यसकlement बण्सक्राइब दई रखिता है पानी को डाल दिया है और आप मिक्स कर लेते हैं मशाला और पानी हमारा दोनों हो चुका है मिक्स तो आप हम इसमे एक रुबाल आने तक छोड़ देते हैं तो देखिए ग्रेवी में उपाल अ चुक है तो एसे डाल देते हैं स्पूपटा को आपी णिया है . आपको हमारा कोपता बनाने करेशी भी अच्छा लगा हो तो प्लीज वेडियो को लाइप एंड चैनल को सब्सक्राइब करना विल्कुल भी न भूलें थैंक यू